Hello friends, my name is Saurabh और आज के इस वीडियो में हम देखेंगे Transformer winding resistance test तो winding resistance test को देखने से पहले हम समझते हैं, what is winding resistance तो जैसा की हम जानते हैं, कोई भी transformer में transformer के core में windings होते हैं तो transformer में जो भी current होते हैं या फिर जो भी flux generate होते हैं वो सही से तभी होंगे जब उसके winding के resistance transformer के कम से कम होंगे transformer में जो भी हम bolt लगाते हैं या फिर जब भी tap change करते हैं तो वो सभी contacts के जो resistance है वो कम से कम होना चाहिए तभी हम ये मान के चलेंगे कि जो भी transformer है वहाँ पे जो current या flux generate हो रहे हैं वो सही हो रहे हैं या फिर losses काफी कम हो रहे हैं तो इसके लिए हम winding resistance test करते हैं तो next what we check from transformer winding resistance test अगर मैं transformer का winding resistance test करता हूँ तो मैं क्या expect करता हूँ कि मेरे को क्या चाहिए तो सबसे पहला है continuity of winding तो सबसे पहले कि अगर मैं transformer में current inject कर रहा हूँ तो वो जो current है वो end to end मेरा transformer में जाना चाहिए और losses से वो काफी कम होना चाहिए तो ये तभी होगा जब मेरा resistance कम से कम आएगा winding का तो सबसे पहले तो हम check करते हैं continuity of winding next quality of bolted joints in winding connection अभी जब हम connection करते हैं winding का किसे transformer के core में या transformer में तो वहाँ पे joints होते हैं तो वो joints में hot spot आ सकते हैं वो joints में resistance increase हो सकते हैं तो वो जो भी joints है bolted joints है वो सभी में resistance कम होना चाहिए तो second हम ये check करते हैं third क्या है any of abnormality due to loose connection या फिर broken strength अभी winding में कोई अगर मेरा wire है या फिर कोई मेरा जो भी winding है वो cut हो जाए तूट जाए तो वो अगर वैसा होता है तो मेरा winding resistance काफी जादा आएगा तो एक हम ये भी predict कर सकते हैं अगर मेरा resistance जादा आया कि कोई winding में मेरा fault हो चुका है और last है contact resistance in tap changer अभी क्या होता है transformer के hv side में tap changing हम कर सकते हैं तो वो क्या होता है वो variable होता है अगर मैं suppose tap 1 से tap 2 में करता हूँ तो मेरा winding का tap change हो रहा है इसका मतलब क्या हूं मेरा winding मेरा move कर रहा है hv side में तो जब मेरा winding मूफ कर रहा है तो मेरा contact change हो रहा है तो वो contract मेरा resistance नहीं होना चाहिए ज़्यादा जो अगर मेरा रगिंग होता है तो उसके कारव मेरा रजिस्टेंस जेनरेट हो सकता है तो एक हम वो भी चेक कर सकते हैं कि मेरा जब वाइंडिंग का जब मैं टैप चेंज करता हूं तो उस वक्त मेरा resistance क्या है तो ये सारे चीज मैं चेक करता हूँ जब मैं winding resistance test लेता हूँ तो अभी next समझते हैं अगर मुरे को winding resistance test actual में करना है practical में तो उसका connection कैसे करेंगे तो अभी आप जानते हैं कि कोई भी transformer में दो तरह के winding हो सकते हैं एक star और दुसरा delta तो अभी एक ये फोटो में आप देख सकते हैं ये है star winding तो अगर मैं star winding का connection करता हूँ तो आप देखिए आपका suppose ये मेरा a phase है ये मेरा a phase है तो मैं यहाँ पे क्या करूँगा मैं voltage का एक knob और एक current का knob connect कर दूँगा अभी आप समझे कि मैं resistance क्या होता according to ohm's low resistance is equal to voltage by current तो या तो मैं current inject करूँ या मैं voltage inject करूँ और मैं उसका drop चेक करूँगा तो मैं winding resistance में क्या करता हूँ current मैं inject करता हूँ suppose 2 ampere, 1 ampere, 0.5 ampere मैं current inject करता हूँ winding में और मैं ये चेक करता हूँ कि मेरा voltage drop कितना हूँ voltage drop कब होगा जब मेरा कोई resistance रहेगा winding में तो तो उस हिसाब से मेरा resistance मेरे को मिलता है transformer का तो अभी मैं इसमें अगर मेरे को voltage current inject करना है और voltage drop चेक करना है तो मैं क्या इसमें करना पड़ेगा मुझे मेरे को एक current का नोब चाहिए एक voltage का नोब चाहिए तो मैं क्या करूँगा primary side में suppose ये A phase है तो इसमें मैं एक current का नोब कनेक्ट किया और एक voltage का कनेक्ट कर दिया और reference मैं इसमें neutral को लिया क्योंकि ये star winding है तो star winding में मेरे को neutral रहता है तो मैं reference neutral को लिया और वहाँ भी मैं current आप black वाला देख सकते current और voltage में connect कर दिया फिर मैं यहाँ पर क्या करूँगा suppose 2A current inject किया और फिर मैं चेक किया कि मेरा voltage drop कितना हुआ और जितना भी मेरा voltage drop हुआ और जो मैं current inject किया उसका ratio मैं करूँगा तो मेरा resistance आ जाएगा तो इस हिसाब से मैं winding resistance test का connection करता हूँ तो same way से मैं A phase to neutral करूँगा B phase to neutral करूँगा C phase to neutral करूँगा अगर मैं A phase to neutral किया तो मेरा A phase का winding आएगा B phase to neutral किया तो B phase का winding आएगा और C phase किया किया तो उसके respective में जो भी winding है वो आएंगे next हम समझते हैं कि अगर मैं delta transformer delta winding रहता है तो मैं connection कैसे करूँगा C अगर मेरा delta winding रहा तो मेरा reference के लिए neutral नहीं है तो इसमें मैं क्या करूँगा इसमें मैं phase to phase में मैं check करूँगा कि क्या मेरा resistance आ रहा है जैसे कि आप यहाँ देख सकते हैं यह मेरा delta winding है तो यहाँ पर मैं A phase यह suppose मेरा A phase है यह B phase है और यह C phase है तो मैं A phase में current और voltage connect किया नो B phase में भी मैं current और voltage connect किया कैसे देखिए A phase आप देखिए यहाँ पर I plus है current का और यहाँ पर V plus है voltage का I minus है यहाँ पर current का और V minus है मेरा voltage का तो मैं B phase में connect किया अभी मैं इसका चिक करूँगा तो मेरे एको दो winding के resistance मिलेंगे A phase to B phase में मैं current circulate करवा रहा हूँ तो उसका winding का मेरे को resistance मिलेंगे सेम वे से मैं B to C और C to A में करूँगा अभी हम समझते हैं practical situation में मैं यह कैसे करता हूँ आप यह देखिए यह एक मेरा winding resistance test kit है और यह मेरा transformer है जो की मेरा primary side है HV side वो delta है और LV side है वो star है अभी हम देखते हैं इसका connection कैसे करना है सबसे पहले जैसा कि मैं बताया कि मैं I जो current का knob को मैं A phase में connect कर दिया देन मैं voltage का knob को V positive को मैं भी A phase में connect कर दिया देन जो मेरा negative I minus और V minus मेरे को neutral में connect करना है क्योंकि यह star winding है तो इसको मैं neutral में connect किया और V minus को भी मैं neutral में connect कर दिया तो ये मेरा connection है, मेरा winding का connection मैं कैसे करता हूँ, अभी मैं इस kit से, मैं suppose मैं 2A current inject करूँगा और मैं resistance चेक करूँगा, तो मेरा इसका resistance से कुछ 1 ohm, या फिर milli ohm में, या फिर 0.5 ohm ऐसे तरह से आना चाहिए, अगर मेरा इससे ज़्यादा आ रहा है, तो इसका जो transformer का winding resistance है, वो मैं कैसे करूँगा, तो जैसा कि मैंने delta में बताया कि मैं phase to phase करता हूँ, तो मैं I plus और V plus को एक phase में connect करूँगा, जैसा कि आप देख सकते हैं, A phase में connect किया, और V plus को भी A phase में connect किया, मैं I minus को मैं second phase में connect किया, और V minus को भी मैं second phase में connect किया, और same way से मैं current inject करूँगा, और मै फिर kit मेरा voltage drop check करके मेरे को resistance प्रोवाइट कर देगा सेम वे से मैं जैसे A phase to C phase यहाँ पर किया उस तरह से A, B, B, C और C ये करना है तो इस तरह से हमें winding resistance मिल जाएंगे अभी next हम समझते हैं अगर मेरे को winding resistance मिल गये हैं तो उसका calculation हमें कैसा करना है C, हम जब कोई भी factory से transformer को ले के आते हैं जब new transformer लेते हैं तो factory acceptance test होता है जहाँ पर winding resistance test किया जाता है तो वो मेरा winding resistance test जब मैं factory में करता हूँ तो वो मेरा reference value होता है उसके बाद जब मैं 10 साल, 5 साल बाद जब winding resistance test कभी भी करता हूँ मैं switch yard में या फिर मैं location पर तो वो मैं reference से मैं match करता हूँ कि कितना deviation आया है तो अभी आप समझे आप जानते हैं कि जो resistance है वो temperature के हिसाब से change होता है तो जब मैं factory में जब winding resistance test किया तो वहाँ पर कुछ temperature होंगे जब मैं 2 साल या 5 साल बाद मैं कर रहा हूँ तो वहाँ पर कुछ अलग temperature होंगे तो मेरे को एक reference चाहिए जो एक same temperature पर मैं winding resistance test compare कर सकूँ तो जो मेरा ambient temperature होता है जब मेरा factory में test होता है winding resistance तो वो suppose कोई भी temperature पर हो तो उसके respect में 75 degree Celsius पर क्या मेरा resistance होगा वो हम calculate करते हैं और जगर हम बाद में भी जब winding resistance का test करते हैं तो भी मैं 75 degree Celsius के लिए निकालते हैं और फिर मैं match करता हूँ यह मैं कैसे करता हूँ अभी हम समझते हैं यह देखिए यह एक formula है कि मेरा resistance 75 degree Celsius का क्या होता है अब देख सकते हैं RT 235 plus 75 divided by 235 plus T T क्या है ambient temperature जब मैं winding resistance test कर रहा हूँ उस वक्त मेरा temperature क्या है हम इसको एक example से समझते हैं अभी आप देख सकते हैं if suppose कि मेरा winding resistance मेरा A phase to B phase में आ रहा है 6.25 ohm at 36 degree Celsius जब मैं 36 degree Celsius जब मेरा temperature है तब मेरा winding resistance 6.25 ohm आ रहा है तो मेरा winding resistance per phase क्या होगा अगर मैं winding resistance में face to face का करता हूँ तो मेरे को per phase निकालना जैसा कि मैं बताया कि जब मैं face to face कर रहा हूँ तो मेरे 2 winding picture में आ रहे हैं तो अगर आपको per phase पे निकालना है तो 1.5 से multiply कर देजे 6.25 को उसके बाद क्या करना है कि मेरे को resistance 75 degree Celsius पे क्या होगा वो निकालना है तो मैं क्या करूँगा मैं 9.3 मैं इस formula में put up कर दूँगा तो अगर आप ये formula में put up करेंगे तो आपका resistance है वो 10.72 ohm आ जाएगा तो अभी आप देखिए कि मेरा winding resistance per phase मेरा कितना था 9.375 ये कब था मेरा 36 degree Celsius में तो अगर मेरा 36 degree Celsius में 9.3 होगा तो मेरा 75 degree Celsius में 10.72 होगा तो ये मेरा reference value है तो मैं कभी भी जब winding resistance करूँगा तो मैं 75 degree Celsius पे का निकालूँगा कितना आ रहा है और फिर मैं match करूँगा कि मेरा winding resistance सही है या कम है दुसरा match करने का ये तरीका है कि मेरा winding resistance सही है या नहीं कि अगर मैं A, B और C phase में करता हूँ तो मेरा जो normally ज्यादा deviation नहीं होना चाहिए तीनो phase के winding resistance में सभी का normal same type के ही आना चाहिए मेरा resistance So that's all about this video If you like the video, please like, share and subscribe If you have any doubt, you can ask in the comment section Thank you